हेलो नमस्कार, मैं Rajender Jodhpuria अनुपम पैराडाइज सिरसा हरियाणा में आपका स्वागत करता हूं। आज का वीडियो पेरेंटिंग टिप्स वीडियो है। बच्चे आपकी जायदाद को अपनी मानते हैं या आपको ही अपनी जायदाद मानते हैं? बहुत सारे बच्चे आपने ऐसे देखे होंगे जिसमें बच्चे माँ बाप की जायदाद को अपना मानते हैं, माँ बाप को तो वो छोड़ ही देते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो सिर्फ सिर्फ माँ बाप को ही तो अपनी जायदाद मानते हैं, उनको धन से कोई मतलब नहीं होता है। और अधिक इस विषय में जानना चाहते हैं तो सूर्यवंशम फिल्म ज़रूर देख लें, उसमें अमिताभ बच्चन का डबल रोल है। उस, उसमें दो बच्चे ऐसे हैं अमिताभ बच्चन के जो पढ़े लिखे हैं, सिर्फ अमिताभ बच्चन की दौलत से उन दौलत से उनको मतलब है। और अमिताभ बच्चन एक पढ़े लिखे इंसान नहीं है और डबल रोल के रूप में दूसरे अमिताभ बच्चन पढ़े लिखे नहीं हैं, सिर्फ वो अपने पिता को ही अपनी जायदाद मानते हैं और हमेशा पिता के ऋणी रहते हैं। पिता ने उनको घर से निकाल दिया, बुरा भला कहा, बेटा तक नहीं कहा, लेकिन बेटे के मन में पिता के प्रति कभी भी गाली या कभी भी रिग्रेट या कभी भी मायूसी आई नहीं, उसकी रिस्पेक्ट हमेशा बनी रही और अंत तक बनी रही। तो ये उदाहरण है कि बच्चे आपको जायदाद मानते हैं, ना कि आपकी जायदाद को अपना मानते हैं। जिसके लिए माँ बाप ही जायदाद है वो सबसे बड़ा दुनिया का अमीर व्यक्ति है, और जिसके लिए माँ बाप की जायदाद अपनी है, माँ बाप कोई जायदाद नहीं है, वो दुनिया का सबसे गरीब इंसान है। अगर आपको ये टिप्स समझ में आ गया, नहीं आया तो माँ बाप की जिम्मेवारी है कि वो बच्चों के मन में संस्कार डालें। अगर आप बच्चों को संस्कारवान बनाना चाहते हैं तो साइको गुरु टीम से संपर्क कर सकते हैं, दिए गए नंबरों पर कॉल कर सकते हैं। धन्यवाद।